आइए हम एक उस परिवार से मिलाते हैं जो लोग रोजी रोटी कमाने के लिए विदेश जाते हैं, मगर विदेश जाना इस परिवार के लिए कितना अ, मुश्किल अ, हो गया है। जो 7 साल पहले जो परिवार एक अ, रहमान नाम का व्यक्ति केसठ का रहने वाला और विदेश जाता है कमाने के लिए, मगर किसी कारणवश उसे किसी जुर्म में वहाँ फंसा दिया जाता है या फंस चुका है या जुर्म किया है, उसे 7 साल की सज़ा होती है और 7 साल पूरा होने के बाद भी वो व्यक्ति यहाँ पे नहीं आया। और उसके परिवार आप देख सकते हैं कि परिवार के लोग यहाँ पे बैठे हैं, उसी के आ-, आस में ये अ, 3 बच्चे, एक विकलांग बच्ची है, अ, इन लोगों की ये माँ है, रहमान की पत्नी। आइए जानने का प्रयास करें कितना साल पहले वो गए थे और क्या हुआ था। कितना साल पहले गए थे रहमान?
7 साल पहले गए थे।
तो क्या कह के गए, कमाने के लिए गए थे?
हाँ, कमाने के लिए कि हम जाएंगे तो हमारे बाल बच्चा का पोषण बढ़िया से होगा।
हाँ।
यहाँ मजदूरी करने से खर्चा नहीं निकलता है।
जी।
हम्म।
तो क्या हुआ फिर वहाँ जाने के बाद?
जाने के बाद साल भर के बाद फ़ोन नहीं आया उनका।
क्या सूचना कुछ मिला होगा?
तो सोचना मिला वहीं पर के उनका सब जो बंगाली था वही कहा कि फ़ोन नहीं किए।
हम्म।
हम बोले कि नहीं, एक महीना से उनका फ़ोन नहीं आ रहा है, तो वो जेल में गए हैं।
हम्म। अच्छा, जेल जाने का सूचना मिला।
हाँ, जेल जाने का सूचना मिला।
तो यहाँ पे उनका व्यवहार कैसा रहता था?
यहाँ व्यवहार बढ़िया था।
हम्म।
हम्म, किसी से झगड़ा लड़ाई नहीं करते थे।
तो ये बच्चों को पालन पोषण कैसे कर रही हैं आप?
एक माँ कैसे करती है अपने बच्चे के लिए, वैसे ही कर रहा हूँ, इसी तरह घर चल रहा है। मांग कर कमाता कोई नहीं है।
आखिर कमाता कौन है? तो आखिर पढ़ाई लिखाई, बच्चे का पालन पोषण।
सरकारी में बच्चे पढ़ते हैं।
अच्छा, स्कूल में?
हाँ, सरकारी स्कूल में।
स्कूल में ही खाना खाते हैं।
हाँ।
और?
हाँ, यहाँ के लोग हैं जो मदद करते हैं।
क्या नाम है आपका?
कुरैशा खातून।
ए बाबू, पापा से मिलने का मन करता है?
हाँ।
हैं?
हाँ।
कितना दिन पहले गए थे? याद आते हैं पापा?
हम्म, 7 साल पहले।
पहचान जाओगे देख कर?
हम्म।
हम्म, क्या कहोगे प्रधानमंत्री से?
कहूँगा कि मेरे पापा को जल्दी घर ले।
हम्म, मन करता है मिलने का?
जी।
परिवार इंतज़ार में है कि हमारे पापा, बच्चे इंतज़ार में है कि हमारे पापा यहाँ पे कब आए। आप ये इनके मामा के लड़के हैं, इनसे जानने का प्रयास करें कि ये कितना प्रयास किए अभी तक रहमान को लाने के लिए, क्या किए अभी तक आप?
सर मैंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस विदेश मंत्रालय तक बहुत गुहार लगाई, वहाँ भी मेल किया तो जाने के बाद वहाँ से मिला है मेरे पास इन्फॉर्मेशन कि वो सात साल के लिए जेल चला गया। जब जेल जेल चला गया मुझे मालूम हुआ तो हम वहाँ से फिर साइलेंट हो गए कि सात साल बीत बीत जाने दीजिए, उसके बाद हम मेरे भाई आ ही जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो सात साल भी बीत गया, वो नहीं आए। जब नहीं आए तो फिर मैंने विदेश मंत्रालय में मेल भी किया।
हम्म।
मेल करने के बाद कुछ इन्फॉर्मेशन भी नहीं आए। तो सर जब सात साल के लिए जेल भी गए, सज़ा भी पूरा हो गया, पर वो नहीं आए कि वो किस जगह हैं, किस हालात में हैं, कैसे हैं, ये तो मेरे माननीय श्री Narendra Modi जी और माननीय श्री nitish kumar जी से ये तो उन लोग से मैं यही आग्रह करूँगा, आखिर वो मेरा ब्रदर है कहाँ। सात साल के लिए जब जेल चला गया, जेल जाने के बाद सज़ा भी पूरा हो गया, उसका कोई आता पता नहीं है, आखिर है क्या। सिर्फ मैं Narendra Modi जी और श्री nitish kumar जी से आग्रह करूँगा कि उनका खोजबीन कर कर मेरे भाई को हिंदुस्तान लाने में कोशिश करें।
अभी कुछ पता चला कि वो कहाँ हैं या जेल सज़ा कब बीत गया, बीत जाने के बाद भी अभी तक क्या हुआ?
नहीं सर, कुछ पता नहीं चला, कुछ इन्फॉर्मेशन उधर से आ ही नहीं रहा है। आखिर वो जी, एजेंट के पास मैं गया, बोला कि सर आपके थ्रू मेरे भाई विदेश गए हैं और उनका कोई अता पता नहीं है, अगर हो सके कि आप पता लगाइए।
कि आप एजेंट से मिले? हम्म।
तो वो बोल रहे हैं हमसे कि देखिए मेरा काम था भेजना, अब वहाँ गए वो किस हालात में ये सब हम लोग नहीं जानते हैं। वो कंपनी के थ्रू गए हैं, कंपनी समझे, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ सहयोग नहीं मिला।
उसके बाद कोई एजेंट की तरफ से पहल नहीं हुई? आप समझ सकते हैं कि एजेंट द्वारा भेजा गया, उसके बाद में कोई एजेंट के द्वारा पहल नहीं किया गया। क्या एजेंट का नाम है?
घनश्याम।
कहाँ के हैं?
वो नारायण कोटवा नारायणपुर का है, उत्तर प्रदेश।
अच्छा, अब अब एक ये भाई जी जो हैं ये एनजीओ चलाते हैं, तो आप इस घटनाक्रम को किस नज़रिए से देख रहे हैं?
देखिए, यहाँ से जो बच्चे बाहर भेजे जाते हैं कमाने के लिए, किसी माध्यम वो एजेंट बोले जाते हैं, तो एजेंटों को होनी चाहिए कि एक विदेश का मामला है, अपने देश के भीतर का नहीं, तो उनको पूरी ज़िम्मेदारी होनी चाहिए कि जो बाहर गए वो किस स्थिति में वहाँ हैं। अगर कोई फंसते हैं तो उनके परिवार वालों को तत्काल सूचित करें और उन उनका या बच्चों को मंगाने का भी प्रॉपर अपडेट करने का भी सारी ज़िम्मेदारी उनकी होनी चाहिए।
इस इस जो घटनाक्रम है, इस घटनाक्रम में आप का नज़रिया अभी तक क्या हुआ, क्या जानकारी मिला?
सर, यहाँ पर तो अभी तक उनकी सज़ा के बाद रिहाई हो जानी चाहिए थी, लेकिन उसके बीच में भी पहले भी न एजेंटों ने कोऑपरेट किया, न विदेश मंत्रालय ने कोऑपरेट किया, न किसी ने किया।
हम्म। हम्म।
तो ये क्या हमारे भारत का पहचान है?
ये क्या हमारे भारत के अपने नागरिकों का सहयोग है जो हम लोग दे रहे हैं?
हम्म।
एक परिवार बिलखता रहे, मरता रहे, अगर वो आवाज़ उठाए तो किसको उठाए?
हम्म, जी।
अगर हम लोग नहीं उनको सहयोग करेंगे तो करेगा कौन? बाहर तो वो सज़ा दे रहे हैं और आप बिना सेक्शन का ही यहाँ सज़ा दे रहे हैं कि उनकी आवाज़ को भी उठाने उठाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, न खोजने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस जगह में हमको वहाँ होना या यहाँ होना बात बराबर लगता है, लेकिन कृपया कर ये सब चीज़ न करके आप उनको सहयोग करें, कोऑपरेट करें। बड़ी दयनीय अवस्था है, खाने खाने को लाले पड़े हुए हैं, जैसे तैसे पढ़ाई हो रही है, गुजर अगल बगल के लोग भोजन मुहैया करा रहे हैं, तो बढ़िया तो ये लोग हैं। हम लोग साथ में खड़े हैं, उम्मीद करते हैं कि भारत की सरकार जागेगी, बिहार की सरकार जागेगी और महाराष्ट्र की भी सरकार जहाँ की एजेंटी एजेंट हैं लोग, जहाँ की ये कंपनी है, वो भी जागेगी और बच्चे को मंगवाने का प्रॉपर लड़ाई लड़ी जाएगी।
एबीपी भी वो अपील करता है कि भारत सरकार इस परिवार को के गार्जियन को उनके परिवार से मिलाए। अच्छा, ये बताइए, आप यहाँ पे ग्रामीण हैं, तो रहमान का यहाँ पे कार्यकाल या रहन सहन कैसा था?
जी। बहुत बढ़िया था रहमान का रहन सहन, बहुत सीधा साधा लड़का है।
हम्म।
हम उसको गाँव में हम मजदूरी करता था, कपड़ा उपड़ा का फेरी करता था।
क्या करता था यहाँ पे? उसका व्यवहार कैसा था?
बहुत सुंदर व्यवहार था पूरे गाँव में।
आपको क्या लगता है कि वहाँ पे कांड?
अरे गाँव में, गाँव गाँव की छोड़िए ना, अगल बगल के गाँव में भी उनका व्यवहार अच्छा है।
हम्म।
बैद्यनाथपुर, दसिया, कहीं भी मतलब इस क्षेत्र में, नवानगर थाना में कहीं भी उसका व्यवहार अच्छा है।
हम्म हम्म हम्म। नहीं, क्या लगता है कि जो कांड में फंसे हैं वो कांड कर सकते हैं?
गलत फंसाया गया उसको। बिल्कुल नहीं।
अभी परिवार का भरण पोषण कैसे चल रहा है?
अगल बगल हम लोगों के घर कोई अगल बगल दे रहा है, बच्चे खा रहे हैं।
आप समझ सकते हैं कि रहमान के परिवार रहमान के इंतज़ार में पलकें बिछाए हैं। अ, मैं अ, भी अपील करूंगा मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री Narendra Modi से कि रहमान के मामले में अ, कोई पहल की जाए। एबीपी न्यूज़ से संजय उपाध्याय।
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।